नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के सातवें अध्याय, जिसका नाम है ब्रिटिश काल में शिक्षा। तो चलिए इस अध्याय की हम शुरुआत करते हैं। विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, भारत में अंग्रेजों के आगमन का प्रभाव सिर्फ हमारे सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक जीवन पर ही नहीं पड़ा था, बल्कि हमारी शैक्षणिक व्यवस्था भी काफ़ी प्रभावित हुई थी। विद्यार्थियों, अंग्रेजों के आने के पहले हमारे देश की जो शैक्षणिक व्यवस्था थी और अंग्रेजों के आने के पश्चात जो उसमें परिवर्तन आया, इसी विषय पर हम इस अध्याय में आपको फोकस करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, हम कुछ आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ देख रहे हैं कुछ चित्र हैं। ये चित्र किनके हैं? आप देखिए, लेफ्ट से राइट की ओर William Jones, Henry Thomas Colebrooke, Jonathan Duncan, Thomas Babington Macaulay. विद्यार्थियों, कुछ और नाम भी आपको आगे पढ़ने को मिलेंगे जिनकी चर्चा हम क्रमवार करेंगे। तो अभी विद्यार्थियों, इन चित्रों का तात्पर्य सिर्फ यही है कि ये चित्र और इसमें जिनका नाम आ रहा है उनकी क्या भूमिका है अंग्रेजी ब्रिटिश काल में शिक्षा के संदर्भ में, उसकी हम आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में आगे हम कुछ नामों की विशेष रूप से चर्चा करेंगे जिनके नाम इस पृष्ठ पर आप देख सकते हैं। विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस अध्याय में वास्तव में हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि अंग्रेजी सरकार की नीतियों ने किस प्रकार भारतीय विद्यार्थियों के जीवन पर प्रभाव डाला। विद्यार्थियों के जीवन को समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि अंग्रेज केवल भारत के भू क्षेत्र पर विजय और आय में नियंत्रण ही नहीं चाहते थे, उन्हें लगता था कि उनका एक सांस्कृतिक मिशन भी है। वे मानते थे कि उन्हें देश समाज को सभ्य बनाना है और उनके रीति रिवाजों और मूल्यों मान्यताओं को बदलना है। तो विद्यार्थियों, ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और काफ़ी गंभीर बात भी है, क्योंकि किसी देश पर जब कोई राजा शासन करता है, जब कोई शासक शासन करता है, तो निश्चित रूप से वो अपनी सभ्यता संस्कृति वहाँ की प्रजा पर थोपने का प्रयास तो अवश्य करता है। उसकी भाषा वहाँ की प्रजा आगे धीरे-धीरे जरूर सीखती है। यही कारण है विद्यार्थियों कि हमारे देश में अरबी फारसी भाषा और बाद में चल कर के अंग्रेजी भाषा हमारी पाठ्यपुस्तक और पठन पाठन का जो माध्यम बना, तो क्यों बना, इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे।
तो चलिए विद्यार्थियों, इस अध्याय में हम भारतीय शिक्षा, अंग्रेजी सरकार की सोच तथा ब्रिटिश विचारों के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया को भी जानने की कोशिश करेंगे। यानी हम लोग किन किन मुद्दों की बात करेंगे? पहला तो कि भारतीय शिक्षा, कि भारतीय शिक्षा में कैसे परिवर्तन आया, पहले क्या था और अंग्रेजों के आने के बाद क्या हुआ। दूसरा चीज विद्यार्थियों की अंग्रेजी सरकार की सोच क्या थी, शुरुआत में क्या सोच थी और बाद में क्या कोई सोच में परिवर्तन आया, ये बातें। और तीसरी चीज है विद्यार्थियों, ब्रिटिश विचारों के प्रति भारतीयों की क्या प्रतिक्रिया हुई, यानी कुछ ना कुछ रिएक्शन तो होना था ना विद्यार्थियों। तो चलिए उसकी भी हम चर्चा करेंगे। चलिए कुछ और हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं प्राच्यवाद की परंपरा के बारे में। तो आपके JCERT पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ संख्या 90 पे आप देख सकते हैं, नीचे की ओर एक चित्र बना हुआ है। विलियम जॉन्स फारसी भाषा सीख रहे हैं, वहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है प्राच्यवाद की परंपरा। इसको हम लोग विद्यार्थियों कहेंगे ट्रेडिशन ऑफ ओरिएंटलिज्म। तो ये ट्रेडिशन ऑफ ओरिएंटलिज्म क्या चीज़ है, प्राच्यवाद की परंपरा क्या है, ये मैं अध्यापन के क्रम में ही आपको समझा दूंगा। आप निश्चित रूप से समझ जाएंगे कि प्राच्यवाद की परंपरा क्या है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए स्क्रीन पे, प्राच्यवादी भारतीय परंपराओं, भाषा, बोली, संस्कृति, रीति रिवाज और धर्म दर्शन में विश्वास करते थे। कहने का मतलब यह विद्यार्थियों कि जब शुरुआत में अंग्रेज भारत में आए तो सीधे-सीधे अंग्रेजी भाषा को उन लोगों ने नहीं थोपा, बल्कि उन्होंने प्रयास किया भारत की जो मूल भाषा है संस्कृत, जो बहुत ही पुरातन काल से भारत की एक महत्वपूर्ण भाषा रही है और जिसमें ढेर सारा साहित्य भी उपलब्ध है, ज्ञान विज्ञान की चीज़ें भी उपलब्ध हैं, तो उसको बढ़ावा देने में इन लोगों ने समय दिया। और इसके पश्चात और जो दूसरी भाषा थी वो थी फारसी भाषा, जो कि पिछले देखा जाए तो छः सात सौ साल के दौरान अंग्रेज़ों के आने के छः सौ सात सौ साल पहले से ही भारत में वो भाषा आ गई थी और सरकारी कामकाज, विशेष करके मुगलों के शासन के समय सरकारी कामकाज तो फारसी भाषा में ही होने लगा था। ठीक है विद्यार्थियों, तो प्राच्यवाद की परंपरा यानी ट्रेडिशन ऑफ ओरिएंटलिज्म को जो लोग मानते थे वो लोग भारतीय भाषाओं को प्रश्रय देने में भरोसा करते थे और ऐसा करके वे भारतीयों का दिल जीतना चाहते थे। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम लोग और आगे बढ़ते हैं। सन सत्रह सौ तिरासी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने विलियम जॉन्स नामक व्यक्ति को कंपनी द्वारा स्थापित सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज के पद पर तैनात किया। विद्यार्थियों, यहाँ पे आप विलियम जॉन्स की तस्वीर देख सकते हैं। ये कानून के माहिर थे और अनेक भाषाओं के जानकार भी थे। तो देखिए स्क्रीन पे कानून का माहिर होने के साथ साथ विलियम जॉन्स एक भाषाविद भी थे। भाषाविद का मतलब क्या होता है विद्यार्थियों? कई भाषाओं के जानकार को हम लोग कहते हैं भाषाविद। आगे देखिए, विलियम जॉन्स अंग्रेजी के साथ साथ अरबी और फारसी भी जानते थे। देखिए, कलकत्ता आने के बाद वे रोजाना संस्कृत की बारीकियों का भी अध्ययन करने लगे। तो कई भाषाओं के जानकार हुए और ऐसी भाषाओं के जानकार जो वास्तव में उस समय प्रयोग में था, है ना। तो ऐसे लोग ही ओरिएंटलिस्ट कहलाए, जिनको हम लोग कहते हैं प्राच्यवादी। विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्या हुआ? कुछ समय में विलियम जॉन्स ने कानून, दर्शन, धर्म, राजनीति, नैतिकता, गणित, चिकित्सा विज्ञान और अन्य विज्ञानों के प्राचीन भारतीय पुस्तकों का अध्ययन शुरू कर दिया। ये जो जज थे, जूनियर जज विलियम जॉन्स, तो इन्होंने आगे चल के क्या किया? कानून, दर्शन, धर्म, राजनीति, नैतिकता, गणित, चिकित्सा विज्ञान और अन्य विज्ञानों के संदर्भ में जो भारतीय पुस्तकों में जो कुछ उपलब्ध था उसका अध्ययन इन्होंने शुरू किया। आगे क्या हुआ विद्यार्थियों? आगे इन्होंने एक सोसाइटी बनाई जिसको हम लोग कहते हैं एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, है ना, सत्रह सौ चौरासी। इसको हम लोग कहेंगे एशियाटिक सोसाइटी, ठीक है। जॉन्स ने पाया कि उस समय कलकत्ता में तैनात बहुत सारे अंग्रेज उनके जैसी दिलचस्पी रखते थे। अच्छा, तो ये तो बहुत अच्छी बात हुई विलियम जोन्स के लिए कि और लोग भी ऐसे थे जो उन्हीं की तरह के विचार रखते थे। कौन थे वे लोग? तो आप स्क्रीन पे देखिए, हेनरी थॉमस कॉलब्रुक और नेथनियल हॉलहेड भी भारतीय भाषाओं को सीखकर संस्कृत और फारसी रचनाओं का अंग्रेजी में अनुवाद कर रहे थे। इन लोगों के साथ मिलकर जॉन्स ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का गठन किया और एशियाटिक रिसर्च नामक शोध पत्रिका प्रस्तुत किया। विद्यार्थियों, यह कोई सामान्य बात नहीं है। विदेश से भारत आना और भारत की सरजमी पर भारत की भाषाओं को आगे बढ़ाने में प्रश्रय देना और उस पर काफ़ी समय देना, क्योंकि ये कोई सामान्य काम नहीं है कि दूसरे देश की भाषा को सहजता से सीखना और अनुवाद का काम करना, ये कोई सामान्य काम नहीं है। ठीक है विद्यार्थियों, हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं Asiatic Society of Bengal. Asiatic Society of Bengal में देखिए मूल तीन नाम आ रहे हैं, कौन-कौन? एक विलियम जॉन्स, दूसरा हेनरी थॉमस कॉलब्रुक और तीसरा नेथेनियल हॉलहेड। ठीक है विद्यार्थियों, अब चलिए हम लोग आ, कुछ और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल जो है उस संदर्भ में आगे क्या हुआ। तो देखिए यहाँ पे एक आप भवन देख सकते हैं एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का, और ये स्थान जो है पार्क स्ट्रीट कलकत्ता में है। ठीक है, या आपको विद्यार्थियों ये पता है कि कलकत्ता ही एक ऐसा स्थान है जहाँ अंग्रेज़ों ने बहुत सारे कार्य किए हैं। वहाँ से ही उन, उन्होंने जो है भारत पर राज करने के लिए अपना, अपनी शुरुआत की और एक प्रकार से कलकत्ता जो है उनका कर्मभूमि रहा है। तो वहीं पे देखिए ये एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का भवन है जो कि पार्क स्ट्रीट में है। ठीक है विद्यार्थियों, और इसकी चर्चा तो हम कर ही चुके हैं विलियम जॉन्स और हेनरी थॉमस कॉलब्रुक और नेथेनियल हॉलहेड के बारे में। और आगे चल कर के विद्यार्थियों क्या हुआ कि 1804 में बॉम्बे में भी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई। आपको पता है विद्यार्थियों कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी और बंगाल, इन तीन क्षेत्रों पर अंग्रेजों का सबसे ज़्यादा प्रभुत्व रहा है। तो आप देख सकते हैं 1804 में बॉम्बे में भी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई और ये जो आप भवन देख रहे हैं ये एशियाटिक सोसाइटी ऑफ महाराष्ट्र या बॉम्बे जो भी कहिए उसका ये भवन है। तो आगे और क्या हुआ विद्यार्थियों, जॉन्स और कॉलब्रुक भारत के प्रति एक खास तरह का रवैया रखते थे। उनका मानना था कि भारत की सभ्यता प्राचीन काल में अपने वैभव के शिखर पर थी, परंतु बाद में उसका पतन होता चला गया। तो स्वाभाविक बात है। उनकी राय में भारत को समझने के लिए प्राचीन काल में लिखे गए पवित्र कानूनी ग्रंथों को खोजना और समझना बहुत जरूरी था। ठीक है, और साथ ही साथ उन्हें विश्वास था कि यह परियोजना न केवल अंग्रेजों को भारतीय संस्कृति सीखने में मदद देगी, बल्कि भारतीयों को भी अपनी विरासत को दोबारा अपनाने और अतीत के लुप्त वैभव को समझने में मदद देगी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है बच्चों, है ना। तो इस वीडियो के माध्यम से विद्यार्थियों अभी तक इतना ही है ना, और इसके पश्चात हम आगे इस चैप्टर में बहुत कुछ आपको बताने वाले हैं। आगे चल करके और क्या हुआ, अभी तक तो हम लोग सिर्फ ये जान रहे हैं कि अंग्रेज जब शुरुआती दिनों में आते हैं भारत, तो भारतीय भाषाओं को प्रश्रय देते हैं और भारतीय भाषाओं को प्रश्रय देने के क्रम में फारसी और संस्कृत भाषा को लेकर के वो ज़्यादा गंभीर रहते हैं, है ना। और इसमें वारेन हेस्टिंग्स का भी नाम जुड़ता है।
क्योंकि वारेन हेस्टिंग्स ने क्या किया था, सत्रह सौ इक्यासी में अरबी फारसी इस्लामिक कानून के अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदरसा भी खोला था, है ना, जिसको हम लोग कलकत्ता मदरसा के नाम से जानते हैं। और यदि आप इस मदरसे के बारे में अभी आप मतलब जान, जानने का प्रयास करेंगे तो अभी ये मदरसा आपको नज़र नहीं आएगा, वहाँ पे आपको आलिया यूनिवर्सिटी नज़र आएगी। ये आलिया यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? ये सियालदह कलकत्ता में है, है ना। तो देखिए वारेन हेस्टिंग्स के समय खोला गया कलकत्ता मदरसा आज आलिया यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है, जो कि कलकत्ता के सियालदह में है। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, और आगे आप और भी वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे। क्रमवार मैं वीडियो आपको प्रस्तुत करता जाऊंगा और आप इसका अध्ययन करते जाएंगे। और एक और शर्त होगा विद्यार्थियों कि आप अपने टेक्स्ट बुक के साथ भी जुड़े रहें और लगातार टेक्स्ट बुक को आप पढ़ें। ठीक है विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।